जिन्दगी कैसी अजीब सी हो गई है, खुस दिखना खुस होने से ज़्यादा जरूरी हो गया है, खामोशी का मतलब लिहाज भी होता है, पर कुछ लोग इसे कमजोरी समझ लेते हैं, आपको गलतियां उतना कमजोर नहीं करती, जितना गलत फाहमियां कमजोर कर देती है, किसी के कोषने से या बुड़ा सोचने से कभी बुड़ा नहीं होता, होता वही है जो विधाता ने हमारे लिए सोच रखा है, अरजुन युधिष्टिर भीम नजाने कितने समा गए इतिहास में, पर सकुनी वाले पासे आज भी है कुछ लोगों के पास में, बहुत कुछ द वो ही इंसान सबसे ज्यादा मजबूत है, जिसका हिर्दय भी तूटा, सपने भी तूटे, अपने भी रूठे, फिर भी कहे सब ठीक है, मेरे भाई, घायल तो यहां हर एक परिंदा है, मगर जो फिर से उर्षा का, समझो वही जिन्दा है, जो रिष्टे गहडे होते हैं, जैसे सब कुछ आप पर निर्भर करता है, कुछ वक्त खामोस होकर भी देख लिया हमने, फिर मालूम हुआ कि लोग सच में भूल जाते हैं, बड़ा आदमी वह है, जो अपने पास बैठे इंसान को छोटा महसूस ना होने दे, ऐसा तो सिर्फ जीने के लिए होता है, हसने क लिए तो हमेशा अपनों की जरूरत परती है, कभी कभी किसी की बाते हमें चुप जाती है, कभी कभी किसी का लहजा हमें मार देता है, यह जिंदगी है दोस्तों, यहां इंसान गैरों से नहीं, अपनों से ही हार जाता है, अकेले पन से वही गुजरता है, जो जिंदगी मे सही फैसलों को चुनता है, कुछ बाते समझाने से नहीं, खुद पर बीत जाने के बाद ही समझ आती है, अगर आप अपनी जिन्दगी खुद के तरीके से नहीं जीओगे, तो लोग अपने तरीके से तुम्हें जिन्दगी जीने पर मजबूर कर देंगे, मतलब की बाते तो सबसे हो जाती है, बे मतलब की बाते जिससे हो वही सबसे खास होता है, उम्मीद कभी मत छोरना, उपर वाले वहां से भी रास्ता निकाल लेते हैं, जहां से कोई रास्ता निकलने की उम्मीद नहीं होती है, जिन्दगी एक परिच्छा है और काफी लोग इसमें फेल हो जाते हैं क्योंकि लोग दूसरों की नकल करते हैं वो नहीं समझ पाते कि सब के पेपर अलग-अलग होते हैं बार-बार किसी से उसका वक्त मांगने से बहतर है अकेले जीना सीख लो क्योंकि यहां कोई किसी का नहीं होता स्रेय मिले अत्वा नो मिले अपना स्रेष्ट देना कभी बंद नो करे आसा चाहे कितनी भी कम हो निरासा से बहतर होती है रिष्टो का छेत्रफल भी कितना अजीब है लोग लंबाई चोड़ाई तो नापते हैं लेकिन कहड़ाई कोई देखता ही नहीं बड़े महंगे किरदार है जिन्दगी में जनाब वक्त वक्त पर सब के भाव बढ़ जाते हैं अपने कदमों की रफ्टार को इतना बढ़ा लो कि तुम्हें रोकने वाले घडिया लोगों की सोच बहुत पीछे छूट जाए बड़ी बड़ी पार्टियों में जिनको गरीब समझकर बुलाया नहीं जाता वही लोग अक्सर अंतिम यात्रा में सबसे पहले पहुँचते हैं जो दूसरों का हक और खुशी छीन लेते हैं उनके दुख के उम्र बहुत लंबी होती है जूट किसी भी संबंध का अंत करने में अहम भुमिकानी बाता है क्योंकि सच आज नहीं तो कल सामने आही जाता है ये कल्यूग है दोस्तों यहां लोग अपनी पड़ेसानी से कम दूसरों की खुशी से ज़्यादा दुखी होते हैं मेहनत करते रहिए एक दिन ऐसा वक्त जरूर आएगा कि आप अपने मुश्किल वक्त के बाड़े में खुश हो करके बताएंगे पता नहीं इतनी होस्याडी कहां से सीखते हैं लोग साथ भी रहते हैं इर्ष्या भी करते हैं इस्ते भी निभाते हैं दुस्मनी भी निभाते हैं मुँपर कुछ और और पीट पीछे कुछ और होते हैं संसार की सबसे अच्छी किताब हम स्वयम है, खुद को समझ लीजिए सब समस्याओं का समधान हो जाएगा किसी के आने या जाने से जिन्दिगी नहीं रुपती है, बस जीने का अंदाज बदल जाता है जिसने अपनों को बदलते देखा है, वो जिन्दिगी में हर परिस्थिती का सामना कर सकता है हालात वो ना होने दे कि होसला बदल जाए, बलकि होसला वो रखे कि हालात बदल जाए ये चार लाइने हर एक महिला को समर्पित, दिन की रोसनी खाबों को बनाने में गुजर गई, रात की नींद बच्चों को सुलाने में गुजर गई, जिस घर में मेरे नाम की तक्ती भी नहीं, मेरी सारी उम्र उस घर को सजाने में गुजर गई